दोस्तों, अगर अभी तक आपके या फिर आपके किसी फैमिली मेंबर का Voter ID card नहीं बना हुआ है तो आप online voter ID card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। पूरा कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में मैंने आपको बताया है कि कैसे आपको अपने Voter ID card के लिए अप्लाई करना है, कैसे यहाँ पे आपका बीएलओ अपॉइंट होगा और कैसे यहाँ पे फील्ड वेरिफिकेशन कंप्लीट होगा एंड उसके बाद जो है आपका Voter ID नंबर जनरेट हो जाएगा और पीवीसी Voter ID card 15 से 20 दिन के अंदर आपके घर के पते पर आपको मिल जाएगा। दोस्तों, कंप्लीट प्रोसेस जो इस वीडियो में मैंने आपको बताया है, उसी प्रोसेस को फॉलो करके आपको अपने Voter ID card के लिए अप्लाई करना है। तो कंप्लीट प्रोसेस जानने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
एक नया Voter ID card बनाने के लिए आपको इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की new website voters dot E C I dot G O V dot in की साइट पे आ जाना है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। यहाँ पे आपको आपके Voter ID card से रिलेटेड बहुत सारी सर्विसेज मिल जाती हैं, यानी कि आप अपने Voter ID card में अगर करेक्शन करना चाहते हैं तो इस पोर्टल से कर सकते हैं, अपने Voter ID card को ट्रैक कर सकते हैं, अप्लाई करने के बाद अपने Voter ID card को ई एपिक डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पे जो है आपको एक न्यू Voter ID card के लिए अप्लाई करना है, फॉर्म फिल करना है, तो उसके लिए आपको फॉर्म सिक्स मिलेगा जिसे कि आपको फिल करना है। आपको यहाँ पे फिल फॉर्म सिक्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है और दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना अकाउंट क्रिएट करना है। अगर आप फर्स्ट टाइम इस वेबसाइट पे विजिट कर रहे हैं, अगर आपने पहले से अपना अकाउंट क्रिएट किया है तो आप डायरेक्ट लॉगिन कर सकते हैं। चलिए मैं आपको अकाउंट क्रिएट करके भी दिखा देता हूं। आप यहां पे साइन अप के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट पेज आपके सामने ओपन होगा। यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है, ईमेल एड्रेस एंटर करना है और नीचे ये कैप्चा कोड देखने को मिलेगा, ये कैप्चा कोड इस बॉक्स में एंटर करना है और कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आप यहाँ पे एंटर करेंगे और आपका अकाउंट सक्सेसफुली यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। एंड दोस्तों उसके बाद आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए आप अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर करेंगे। उसके बाद जो भी आपने अपना पासवर्ड सेट किया होगा वो पासवर्ड आप यहाँ पे एंटर करेंगे। ये कैप्चा कोड इस बॉक्स में एंटर करेंगे और रिक्वेस्ट ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करना है और वेरीफाई एंड लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो सक्सेसफुली आप इस पोर्टल पे यहाँ पे लॉगिन हो जाएंगे। दोस्तों अब यहाँ पे आप फिल फॉर्म सिक्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने फॉर्म सिक्स ओपन हो जाएगा। आपको एक नए Voter ID card को बनाने के लिए इस फॉर्म को फिल करना है। दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पे अपनी स्टेट को सेलेक्ट कर लेना है, उसके बाद आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद आपको अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है और थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो आपका फर्स्ट स्टेप यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। दोस्तों ये सारे स्टेप्स जो है आपको यहाँ पे कंप्लीट करने हैं अपना एक नया Voter ID card बनाने के लिए। तो अब हमें यहाँ पे अपनी पर्सनल डिटेल्स एंटर करनी है। सबसे पहले आपको अपना फर्स्ट नेम एंटर करना है, आप जो भी इंग्लिश में अपना नेम एंटर करेंगे वो हिंदी में ऑटोमेटिकली यहाँ पे टाइप हो जाएगा। अगर आपको यहाँ पे गलत देखने को मिल रहा है तो आप यहाँ पे इस कीपैड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपना नेम जो है वो चेंज कर लेंगे, एडिट कर सकते हैं। और अगर आपका कोई सरनेम है तो सरनेम भी आप यहाँ पे अपना एंटर कर देंगे और वो भी यहाँ पे उर्दू में एंड हिंदी में यहाँ पे ऑटोमेटिकली टाइप हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना एक फोटोग्राफ यहाँ पे अपलोड करना है जिसका कि डायमेंशंस आपको यहाँ पे बताया गया है और उसका जो फाइल साइज है वो टू एम बी से कम का होना चाहिए और जे पी ई जी या फिर जे पी ई जी फॉर्मेट में होना चाहिए। दोस्तों यहाँ पे जो आप फोटोग्राफ अपना अपलोड करेंगे वही आपके Voter ID card पे प्रिंट होकर आएगा। तो आपको अपना फोटोग्राफ यहाँ पे चूज कर लेना है। चूज फाइल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अपने फोटोग्राफ को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे, ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और आपका फोटोग्राफ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। आपको सेव के ऑप्शन पे क्लिक करना है। ह्यूमन फेस डिटेक्टर सक्सेसफुली आएगा, ओके के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट ऑप्शन आएगा रिलेटिव्स डिटेल्स का, यानी कि आपको अपने रिलेटिव्स की डिटेल्स एंटर करनी है। यहाँ पे आप फादर, मदर, हस्बैंड, वाइफ किसी को भी चूज कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप अपने फादर को सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आपको अपने फादर का फर्स्ट नेम एंटर करना है, उसके बाद आपको उनका सर नेम एंटर करना है। आप इंग्लिश में टाइप करेंगे तो यहाँ पे उर्दू एंड हिंदी में ऑटोमेटिकली यहाँ पे टाइप हो जाएगा। उसके बाद आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट ऑप्शन आएगा कॉन्टैक्ट डिटेल्स का। यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर का ऑप्शन मिलता है। आप अपना मोबाइल नंबर देना चाहते हैं या फिर अपने किसी रिलेटिव का नंबर देना चाहते हैं वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। जैसे कि आप सेल्फ को सेलेक्ट करेंगे, आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर करना है। सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है तो आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आप यहाँ पे एंटर करेंगे और वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका मोबाइल नंबर यहाँ पे वेरीफाइड हो जाएगा। उसके बाद आप अपनी ईमेल आईडी एंटर करना चाहते हैं तो आप सेल्फ के ऑप्शन पे क्लिक करके अपनी ईमेल आईडी यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट ऑप्शन आएगा आधार डिटेल्स का। यहाँ पे आपको आधार नंबर को एंटर करना है। आप आधार नंबर को सेलेक्ट करेंगे, अपना सिक्सटीन डिजिट का आधार नंबर यहाँ पे एंटर करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट ऑप्शन आएगा जेंडर का। यहाँ पे आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। उसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट ऑप्शन आएगा डेट ऑफ बर्थ डिटेल्स का। यहाँ पे आपको कैलेंडर में से अपनी डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट कर लेना है। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट अपलोड करना है proof of date of birth के लिए। आपको इस ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। नीचे आपको सेलेक्ट डॉक्यूमेंट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो इसमें से कोई भी डॉक्यूमेंट जो है वो आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। जैसा कि अगर आप पैन कार्ड को अपलोड करना चाहते हैं तो आप पैन कार्ड को सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद आपको चूज फाइल के ऑप्शन पर क्लिक करना है और आपको अपने डॉक्यूमेंट को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करना है तो आपका डॉक्यूमेंट यहाँ पे सेलेक्टेड हो जाएगा। दोस्तों उसका भी जो साइज है वो यहाँ पे लेस देन टू एम बी होना चाहिए और J P E G, P N G या फिर पी डी एफ फॉर्मेट में होना चाहिए। एंड उसके बाद आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट ऑप्शन आएगा प्रेजेंट एड्रेस डिटेल्स का। यहाँ पे आपको अपनी प्रेजेंट एड्रेस डिटेल्स एंटर करनी है। सबसे पहले आपको यहाँ पे house building apartment number enter करना है। उसके बाद आपका स्ट्रीट, एरिया, लोकेलिटी, मोहल्ला, रोड जो भी है वो आप यहाँ पे एंटर करेंगे। उसके बाद आपका विलेज है या फिर टाउन है वो आप यहाँ पे एंटर करेंगे। आप यहाँ पे इंग्लिश में टाइप करेंगे तो हिंदी में ऑटोमेटिकली यहाँ पे टाइप हो जाएगा। उसके बाद आपको अपना पोस्ट ऑफिस यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद अपना पिन कोड एंटर करना है और यहाँ पे जो भी आपकी तहसील, तालुका, मंडल है वो आप यहाँ पे एंटर करेंगे।
और थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे। यहाँ पे आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पे आपको अपने एड्रेस प्रूफ के लिए एक डॉक्यूमेंट को अपलोड करना होगा। आप document for proof of residence को सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट डॉक्यूमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसमें से कोई भी डॉक्यूमेंट जो है आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पे आधार कार्ड का भी ऑप्शन मिल जाता है, तो आप अपने प्रूफ ऑफ एड्रेस के लिए यहाँ पे आधार कार्ड को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। हम आधार कार्ड को सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद चूज फाइल के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। हमें अपने आधार कार्ड की पीडीएफ फाइल को सेलेक्ट कर लेना है। अगर आपने फोटो क्लिक की हुई है तो उसे भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो हमारी पीडीएफ फाइल यहाँ पे सेलेक्टेड हो चुकी है। अगर आप जेपीजी या फिर पीएनजी फॉर्मेट में अपलोड करते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट ऑप्शन आएगा डिसेबिलिटी डिटेल्स का। अगर आप में कोई भी डिसेबिलिटी है तो वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं और कितने परसेंटेज है वो आप यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। अगर आपको कोई डिसेबिलिटी है तो उसका आपको प्रूफ भी देना होगा। आपको येस के ऑप्शन पे क्लिक करके अपना डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड कर देना है। और अगर आपको कोई भी डिसेबिलिटी नहीं है तो आप सीधा नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट ऑप्शन आएगा फैमिली मेंबर डिटेल्स। यहाँ पे आपको अपने फैमिली मेंबर की डिटेल्स एंटर करनी है। आपके फैमिली मेंबर में जिनका भी Voter ID card बना हुआ है तो उनमें से आप किसी का भी नेम आप यहाँ पे एंटर कर सकते हैं। जैसे कि आपने फादर मदर का नेम एंटर करने के बाद आपका उनके साथ क्या रिलेशन है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद उनका Voter ID नंबर यहाँ पे आपको एंटर करना है, जो भी उनका एपिक नंबर है। उसके बाद करेंगे नेक्स्ट। उसके बाद ऑप्शन आएगा डिक्लेरेशन का, तो यहाँ पे आपको डिक्लेरेशन देना होगा कि जो भी डिटेल्स आपने यहाँ पे एंटर की हैं वो आपकी जानकारी के हिसाब से बिल्कुल सही हैं। तो डिक्लेरेशन देने के लिए आपको अपना विलेज टाउन यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद अपनी स्टेट यूटी को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट करना है और इस जगह पर आप कितने समय से रह रहे हैं उस डेट को आपको यहाँ पे एंटर करना है, मंथ एंड ईयर। उसके बाद नीचे आपको अपना प्लेस एंटर करना है। उसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट स्टेप आएगा कैप्चा का, तो यहाँ पे जो भी कैप्चा आपको देखने को मिल रहा है ये कैप्चा आप यहाँ पे एंटर करेंगे और नीचे रिव्यू एंड सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे आपका फॉर्म देखने को मिल जाएगा जो अभी आपने फॉर्म सिक्स फिल किया है। तो जो भी आपने डिटेल्स एंटर की हैं वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। आपको एक बार इसे रिव्यू कर लेना है। अगर आपने अपनी डिटेल्स में कुछ गलती कर दी है और उसे आप सही करना चाहते हैं तो आप कीप एडिटिंग के ऑप्शन पे क्लिक करके उसे सही कर सकते हैं। और अगर आपकी एंटर की गई सारी डिटेल्स सही हैं तो अब आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आपके सामने आएगा are you sure you want to submit this form, आपको येस के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आपका फॉर्म सक्सेसफुली यहाँ पे सबमिट हो जाएगा और आपको यहाँ पे एक रेफरेंस नंबर भी देखने को मिल जाएगा, जैसे कि आपको नोट डाउन करके अपने पास सेव करके रख लेना है, जिससे कि आप अपने Voter ID card को ट्रैक कर सकते हैं। और उसी के साथ यहाँ पे आप एक्नॉलेजमेंट को भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से इस पोर्टल से आप अपने न्यू Voter ID card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप अपने Voter ID card को ट्रैक करना चाहते हैं कि आपका क्या स्टेटस है तो उसके लिए आप ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अपना रेफरेंस नंबर यहाँ पे एंटर करेंगे और अपनी स्टेट को सेलेक्ट करेंगे। सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका स्टेटस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा सबमिटेड।
दोस्तों इस प्रोसेस को फॉलो करके जैसे ही आप अपने Voter ID card को अप्लाई कर देते हैं, यानी कि अपना फॉर्म जो है सबमिट कर देते हैं। तो आपकी रिक्वेस्ट यहाँ पे सबमिट हो जाती है। स्टार्टिंग में आपको कुछ टाइम के लिए प्रोसेस में देखने को मिलेगी एंड उसके बाद सबमिट हो जाएगी। जैसे यहाँ पे सबमिट हो जाएगी तो आपको यहाँ पे प्रोसेस देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे ये प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप चलेगा। जैसे आपने फॉर्म के लिए अप्लाई कर दिया, अपनी रिक्वेस्ट सबमिट कर दी, Voter ID card को अप्लाई कर दिया, तो उसके बाद यहाँ पे आपके एरिया का जो भी बीएलओ है वो बीएलओ अपॉइंट होगा। बीएलओ अपॉइंट होने के बाद यहाँ पे वो आपकी डिटेल्स को चेक करेगा एंड यहाँ पे अगर आपकी सारी डिटेल्स सही हैं तो उसके बाद दोस्तों आपका यहाँ पे फील्ड वेरिफिकेशन होगा। आपके एरिया का बीएलओ जो है आपके घर के पते पर आपकी वेरिफिकेशन कर सकते हैं या फिर फोन कॉल के थ्रू भी वो वेरिफिकेशन कर सकता है। फिर वेरिफिकेशन होने के बाद जैसे बीएलओ इसे अप्रूव कर देता है तो आपका यहाँ पे Voter ID नंबर जनरेट हो जाता है। उसके बाद 15 से 20 दिन के अंदर Voter ID card बनकर आपके घर के पते पर आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों ये प्रोसेस रहता है ऑनलाइन अपने Voter ID card को बनाने का। दोस्तों लास्ट में यहाँ पे मैं आपको बताता चलूं कि अगर आपका बीएलओ यहाँ पे जल्दी काम नहीं करता है, आपके एरिया का बीएलओ जो है वो जल्दी अपॉइंट तो हो जाता है लेकिन वो फिर वेरिफिकेशन लेट कर रहा है, तो ऐसे में आप बीएलओ की डिटेल्स कैसे निकाल सकते हैं, उनका मोबाइल नंबर कैसे निकाल सकते हैं, तो वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो उस वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिएगा और उसी के साथ टेलीग्राम पे भी आप हमसे जुड़ सकते हैं ताकि लेटेस्ट न्यू अपडेट जो है हमारे चैनल की वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी मिलती रहे। तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों लास्ट में यही बोलूंगा कि वीडियो को जरूर से एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।